तो फ्रेंड्स बात करते हैं, आज काफ़ी लोगों को कन्फ्यूज़न होता है कि Screen Recorder, Screen Recorder कौन सा यूज़ किया जाए। काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं। इस कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए मैं आपके बीच एक बेस्ट और 2023 में यूज़ होने वाला बहुत ही अच्छा Screen Recorder के बारे में आज बात करूंगा। तो चलते हैं स्क्रीन पे और इंस्टॉल करते हैं और आपको बताते हैं कैसे यूज़ करना है और क्या-क्या फैसिलिटी है इसमें। पे जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे Screen Recorder. ऑलरेडी मैंने सर्च करके रखा है, देखिए यहाँ पे क्लिक करते हैं और बहुत सारे एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा। तो आपको कैसे सर्च करना है, कौन सा होगा, तो उसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। जब आप सर्च करेंगे, अभी ये फर्स्ट में आ रहा है, यही है आपका, लेकिन कभी-कभी इस तरह नहीं मिलेगा आपको। तो उसमें क्या चेक करना है, आपको चेक करना है वहाँ पे Screen Recorder लिखा हुआ, और जो Screen Recorder के बारे में मैं बात कर रहा हूँ वहाँ पे आप देखिए ये लिखा हुआ है एक्स रिकॉर्डर, तो इस पर आप गौर करेंगे। और अगर एक ये टिक हो गया और उसी प्रकार का ये आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए इन शॉर्ट्स लिखा हुआ है, इन शॉर्ट लिखा हुआ है, तो इसे आपको क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स इसे इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करने के बाद, ये इंस्टॉल हो जाने के बाद मैं आपको बताता हूँ क्या सेटिंग्स है जो इसे सेट करना होगा आपको। दो सेट-, सेटिंग्स मिलेंगे आपको जो ईज़िली आप सेट कर सकते हैं। तो इसे ओपन करते हैं फ्रेंड्स। ओपन हो रहा है इंटरफेस, इस तरह का इंटरफेस आपको मिल जाएगा देखने को। तो इस तरह का आपको इंट्रैक्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पे आपको गॉट it पे जाकर इसे क्लिक करना है और उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है इनेबल फ्लोटिंग आइकॉन, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेटिंग्स बताया जा रहा है, एग्जाम्पल दिया जा रहा है कि किस तरह इसे सेट करना है। ये आपको यहाँ पे आ गया है। उसके बाद आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग में जाना है ऐप में। ये देखिए यहाँ पे आपका एक Screen Recorder आ गया, इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स और यहाँ पे देखिए ये आपको इसे इनेबल करना है, सिर्फ आपको जाकर इनेबल कर देना है, हो गया। और उसके बाद बैक कर देना है, ठीक है। उसके बाद ये आपको अलाउ करना होगा, जो कि आपका मीडिया अलाउ करना है, ये मोबाइल से आपको अलाउ करना है, वहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपको ओपन मिल जाएगा। यहाँ से मैं आपको चेक करके बताता हूँ कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे हो रहा है। तो इसमें जाएंगे और जाने के बाद कोई भी एप्लीकेशन, मान लीजिए आप प्ले स्टोर में ही जाते हैं और ये मैं आपको रिव्यू करके दिखा रहा हूँ कि किस तरह ये वर्क करता है। तो इसी तरह का रेंडमली आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं, इसी को मैं ओपन कर देता हूँ। और मैं ये आपको बता दूँ फ्रेंड्स, कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ठीक है। ये सिर्फ आपका नॉलेज के लिए, जिनको ये जानकारी नहीं होती है, बेसिकली बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, तो इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ आपके हेल्प के लिए, कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। और तो ये इस तरह का आपको इंटरफेस मिल जाएगा और यहाँ पे रिकॉर्डिंग की रिकॉर्डिंग का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ पे रिकॉर्डिंग हो रहा है, यहीं पे आपको ड्यूरेशन भी मिल जाएगा। और एक आपको मैं फीचर इसमें बताना चाहूँगा जो कि वीडियो सेटिंग। ये वीडियो सेटिंग क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे जाना है, वीडियो सेटिंग आपको लिखा होगा, तो ये यहाँ पे अब वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है इसलिए यहाँ से मैं ओपन नहीं हो पा रहा है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये अभी आपको जो दिख रहा है, ये देखिए 720 ये क्वालिटी है, जो कि यहाँ पे अब अगर जाते हैं इस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पे एक और एचडी क्वालिटी आएगा, उसे आप इसे इनेबल कर देते हैं तो आपकी इच्छा अनुसार आप जैसा वीडियो स्क्रीन रिकॉर्डिंग जैसा क्वालिटी का आप करना चाहें कर सकते हैं। और एक और ऑप्शन है इसमें जो कि नॉर्मली एक स्मार्टफोन फोर जी बी तक कोई भी वीडियो रिकॉर्डिंग करने का कैपेसिटी होता है, तो इसे सेटिंग ऑलरेडी दो जी बी तक का किया हुआ है। ये देखिए यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है कि दो जी बी तक, यहाँ पे तीन point three point eight G B तक का आपको वीडियो साइज़ में आप सेगमेंट को साइज़ में कर सकते हैं। तो बेसिकली मैं दो जी बी तक ही रहने देता हूँ। एक्चुअली लिखा हुआ है यहाँ पे the mobile phone has a maximum file size limit usually four G B, ये एक्चुअली यही बता रहा है। तो ये है, तो इस तरह का आप सेटिंग करके इसे यूज़ कीजिए फ्रेंड। इसमें आपको वाटर मार्क नहीं मिलेगा। और ऐड आप बता रहे हैं कि एक्चुअली ऐड आएगा या नहीं, तो ऐड भी इसमें आएगा, लेकिन कब आएगा, जब आप स्क्रीन रिकॉर्ड करते हैं, रिकॉर्डिंग ख़त्म होने के बाद जब आप प्ले पाउस को स्टॉप कर देते हैं, उसके बाद बैक करते हैं तो आपको छोटा सा ऐड आएगा, फिर उसके बाद चला जाएगा, वो आप स्क्रीन को बंद कर देंगे, ख़त्म हो जाएगा। तो बीच बीच में जो इस तरह का ऐड आते रहते हैं फ्रेंड्स, तो उस तरह का फ्रेंड्स आपको नहीं मिलेगा। तो इसे मैंने सर्च किया, इसी तरह ये ओपन हुआ, मिला, और मैं इसके लिए मुझे ये अच्छा लगा तो सोचा कि चलो आपके साथ शेयर करूं, तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं फ्रेंड्स। अगर आपको अच्छा भी, थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और भाई को सपोर्ट करने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। इसी तरह का वीडियो आपको मिलता रहेगा। अभी तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।